नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों जैसे कि आप लोग देख रहे हैं, ये हमारे पास एक छोटा सा बोर्ड है जहां पर एक स्विच और एक fan regulator है। तो यहां पर आपको ये बताएंगे कि आप fan regulator से अपने मेन फैन में, यानी कि जो मान लीजिए आपके छत पर जो फैन लगा हुआ है उसमें आप fan regulator से कैसे कनेक्शन कर लेंगे। तो यहाँ पर एक स्विच भी है और उसके साथ fan regulator भी है। तो चलिए जान लेते हैं कि हम fan regulator से अपने फ़ैन में कैसे कनेक्शन करते हैं। ठीक है, मान लीजिए ये जो छोटा सा बोर्ड है, मान लीजिए आपके घर में बड़ा सा बोर्ड लगा जिसमें स्विच, सॉकेट और इंडिकेटर, फ्यूज़ सब कुछ लगे हुए हैं, उसमें fan regulator भी लगा हुआ है। तो आप कैसे कनेक्शन कर लेंगे अपने फ़ैन में। तो यहाँ पर हम केवल फ़ैन का कनेक्शन आपको दिखाएंगे कि मान लीजिए आपके पास फेज़ और न्यूट्रल सप्लाई आ रही है, तो आप इस स्विच से या फिर फिर regulator से या फिर अपने फ़ैन में कैसे कनेक्शन कर लेंगे। अगर आप नए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। ऐसे वीडियो देखने के लिए बहुत ही आसानी से आप समझ जाएंगे कि fan regulator से अपने फ़ैन में कनेक्शन कैसे करते हैं। तो दोस्तों इसको हमने पहले से ही ओपन करके रखा है, आपको दिखाते हैं इसका। तो ये इसका बैक साइड है। तो आप बहुत लोग सोच रहे होंगे देखने के बाद कि ये कटा हुआ है। तो दोस्तों ये यहाँ पर एक सॉकेट लगा था पहले, एक सॉकेट और एक स्विच था, तो हमने सॉकेट की जगह पे इसको लगा दिया है। तो यहाँ पर आपको केवल समझना है कि हम fan regulator से कनेक्शन कैसे करते हैं अपने फ़ैन में। ठीक है, ये मत सोचिए कि ये टूटा हुआ फूटा हुआ, ठीक है, आपको केवल जानकारी लेनी है। ठीक है, तो यहाँ हम आपको बता रहे हैं। ठीक है, तो इसके बैक साइड में आते हैं। तो बहुत लोग जानते होंगे कि, कि जो जो fan regulator होता है ये स्विच का भी काम करता है। ठीक है, बहुत लोग जानते होंगे कि fan regulator जो होता है ये स्विच का भी काम करता है। ठीक है, तो स्विच का इसलिए काम करता है कि इसको जो दोनों वायर आप देख रहे हैं ये दोनों फेज़ का ही वायर होते हैं। मान लीजिए एक वायर है, मान लीजिए ये अपने पास वायर है, इसको आप बीच पे कट कर देंगे तो सप्लाई नहीं जाएगी। ठीक है, और जैसे इसको आप जोड़ देंगे तो इसमें सप्लाई जाएगी। तो सेम स्विच में होता है। मान लीजिए हमने फेज़ सप्लाई ली यहाँ से और एक एक वायर यहाँ से लगा के आउटपुट ले लिया, तो जब हम स्विच को ऑन करेंगे तो दोनों टच हो जाएंगे। ठीक है, तो सप्लाई चली जाएगी, और जैसे हम स्विच को ऑफ कर देंगे तो दोनों सप्लाई कट जाएगी, तो सप्लाई बंद हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये फेज़ ही दोनों वायर है। ठीक है, तो अब क्या करेंगे, जो हमारी मेन सप्लाई होगी, ठीक है, जिसमें हम फेज़ और न्यूट्रल लेंगे, तो फेज़ के लिए हम रेड वायर का यूज़ कर रहे हैं। तो जब भी हम फेज़ लेंगे, ठीक है, तो स्विच के निचले वाले पॉइंट पर एक पॉइंट स्विच का दे देंगे और दूसरा जो पॉइंट होगा वो आपके regulator में जाएगा। क्यों जाएगा, मान लीजिए यहाँ पर आपका regulator है, तो अगर regulator ना होता, मान लीजिए सॉकेट होता, तो डायरेक्ट यहाँ से फेज उसके सॉकेट में पहुँच जाता। ठीक है, तो हमने जो एक्स्ट्रा स्विच लगाई है, ये मान लीजिए जो हमारी स्विच है ये एक प्रकार से एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए लगा रखी है। ठीक है, मान लीजिए कभी ख़राब हो जाए तो इससे आप इसको ऑन ऑफ कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमने फेज़ लगा दिया है। अब हमको आउटपुट लेना है, ये हमारा फेज़ है, ठीक है, ये भी स्विच का काम करता है, स्विच का, ठीक है। तो उससे पहले हमने एक स्विच लगा दिया है, तो इसका एक फेज़ पॉइंट हम यहाँ पर लगा देते हैं, ठीक है। तो जब भी आप फ़ैन का कनेक्शन करें, जो regulator के एक पॉइंट हो उसको आप स्विच से लगा दीजिए। मान लीजिए यहाँ पर हमने स्विच लगाया, अगर स्विच ना लगाते यहाँ पर तो डायरेक्ट हम इस वाले पॉइंट पर एक किसी भी वायर में एक पॉइंट पर हम फेज़ का कनेक्शन कर देते, ये फेज़ वाली वायर का कनेक्शन यहाँ पर कर देते अगर स्विच ना होता तो। तो यहाँ पर स्विच हमने लगाया है, ठीक है, लगा दिया, ठीक है। तो ये हमारी वायर जो फेज़ का एक पॉइंट यहाँ पर लग गया और दूसरा इसके आउटपुट इनपुट में चला गया, ठीक है। अब ये हमारा फेज़ का आउटपुट हो गया। मान लीजिए regulator से हम एक नंबर पर करते हैं तो कम वोल्टेज जाएगी, तो जो आउटपुट है यहाँ पर कम वोल्टेज जाएगी और यही आउटपुट आपके फ़ैन के फेज़ में लगेगा। जी हाँ दोस्तों, जो आपको फ़ैन का फेज़ होगा वो यही आउटपुट होगा जो कि जाएगा। जैसे स्विच ऑन होगा सप्लाई इसमें आएगी, इसमें जाएगा, और जैसे ही रेगुलेट होगा वोल्टेज, यानी कि हम एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर जैसे रेगुलेट करेंगे, इस आउटपुट से उतना ही वोल्टेज जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा फेज़ हो गया है, आउटपुट के लिए निकल चुका है, ठीक है। अब हमें फेज़ और न्यूट्रल की सप्लाई चाहिए, तो ये हमारे पास एक बोर्ड है जिससे हम फेज़ और न्यूट्रल की सप्लाई ले लेंगे, ठीक। बोर्ड में हम ये हमारा जो फेज़ वाला पॉइंट है इसमें हम लगा देंगे, ठीक है। इसको हम पहले बाहर कर लेते हैं, यानी कि जो हमारा आउटपुट हो गया, ठीक है। तो ये आउटपुट हो गया तो ये आपके फ़ैन में लगेगा, ठीक है। मान लीजिए ये हमारा फ़ैन है, ठीक है। तो फ़ैन इसलिए हम कह रहे हैं क्योंकि जो ये बल्ब है, आपको जो एल ई डी बल्ब है उसमें आपको पता नहीं चल पाएगा, तो ये बल्ब में आपको वोल्टेज का रेगुलेशन मालूम चल जाएगा, ये धीमा हो रहा है या तेज़ हो रहा है, ठीक है। तो हम इसको एज अ फ़ैन की तरह यूज़ करेंगे, वोल्टेज को हम देखेंगे कि हमारे जो fan regulator वो कैसे वर्क करता है, ठीक है। तो ये मान लीजिए आपका फ़ैन हो गया, फ़ैन में फेज़ और न्यूट्रल वायर होती है, ठीक है। तो ये जो फेज़ है, ये जो फेज़ वायर है, ये जो इसका आउटपुट है, ठीक है, हम इसको सीधा कर लेते हैं। अभी इसको हम सीधा कर लेते हैं, तो सॉरी, इसको हमें ऐसे कर लेना है। तो जो हमने सप्लाई दी थी यहाँ पर, मेन सप्लाई दी, फेज़ यहाँ से इसमें आया, इसमें से ये आउटपुट हो गया, ठीक है। तो इस आउटपुट को हम इसमें लगा देते हैं, ठीक है, क्योंकि ये फ़ैन का फेज़ है, ठीक है। ये जो फ़ैन है इसका ये फेज़ है, ठीक है। मान लीजिए ये फ़ैन है, तो हमने इसको यहाँ पर रख दिया, टेम्परेरी आपको बता रहे हैं, ठीक है। और जो फ़ैन का न्यूट्रल है ये तो कॉमन होगा, ठीक है। तो जो न्यूट्रल होगा ये तो यहाँ से आएगा, कहीं से मान लीजिए आपके घर में बोर्ड लगा हुआ है तो वहाँ पर न्यूट्रल कॉमन है, कहीं से भी आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर एक छोटा सा बोर्ड है इसलिए यहाँ पर न्यूट्रल नहीं है, इसलिए हम बाहर से न्यूट्रल ले रहे हैं। जब आपके बोर्ड में न्यूट्रल यानी कि स्विच, सॉकेट और सभी कुछ होंगे तो वहाँ पर न्यूट्रल भी होगा, तो वहाँ से आप न्यूट्रल इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो न्यूट्रल हम यहाँ से ले ले रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पर हमने लगा लिया, ठीक है।
सॉरी हम यहाँ पर लगा लेते हैं इसको, यहाँ पर लगा लेते हैं, ठीक है। इसमें हमने लगा दिया और ये हमारे जो फेज़ वाले पॉइंट इसको भी हमने लगा दिया यहाँ पर। तो आप देख रहे हैं यहाँ भी स्विच ऑफ ऑन है, यहाँ भी ऑन है और यहाँ पर ऑन नहीं है। आप देख सकते हैं रेड बल्ब जो है ये ऑन नहीं है, इसको हम ऑन करते हैं। जैसे ही आप देख सकते हैं, जैसे हम इसको ऑन किया लाइट चल रही है इसमें। इसको थोड़ा आपको दिखाते हैं सही से, ठीक है। तो आप देख सकते हैं लाइट इसमें चल रही है। और आपको जो बल्ब है, यानी कि जो हमने एज अ फैन लिया था, आप देख सकते हैं एकदम थोड़ा सा चल रहा है, एकदम हल्का सा। और जैसे हम इसको बढ़ाते जाते हैं वोल्टेज हमारा अप होता जाता है। आप देख सकते हैं ये फुल हो गया, ठीक है। ये हमारा नॉब यहाँ से आया था, इसको हम अप डाउन करते हैं तो आप देख सकते हैं वोल्टेज डाउन हो रहा है और यहाँ से हम बंद भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए इसको हमने ऑन कर दिया, हमारा फैन चल रहा है। अब हमको डायरेक्ट ऑन ऑफ करना है स्विच से, तो हम डायरेक्ट ऑफ कर सकते हैं यहाँ स्विच से, ठीक है। उसके बाद यहाँ से regulator से बंद करना है तो हम regulator से भी ऐसे बंद कर सकते हैं, फिर इसको चला सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मेन पर्पस ये था कि आपको regulator में कैसे कनेक्शन है, ठीक है, आप जान गए होंगे। और ये कैसे काम करता है, इसके लिए हमने इस बल्ब का यूज़ किया एज अ फ़ैन के लिए। मान लीजिए आपको जो फ़ैन है उसमें हम वोल्टेज को regulator की तरह कम ज़्यादा वोल्टेज देंगे तो वहाँ पर ये शो करता है, ठीक है। ऐसे ही आपका फ़ैन चलेगा, जब कम वोल्टेज होगी तो आपका फ़ैन धीमा चलेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको कनेक्शन समझ में आ गया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ऐसे वीडियो देखने के लिए। तो बहुत सिंपल कनेक्शन है। जो आपका फेज़ वाला पॉइंट है, जो regulator के दोनों पॉइंट निकले हुए होते हैं, उसमें आपका फेज़ एक पॉइंट आ जाता है। अगर स्विच है तो स्विच से आएगा, अगर स्विच नहीं है तो आप डायरेक्ट उसमें लगाइए और उसके एक पॉइंट से आउटपुट ले लीजिए, ठीक है। तो बस इतना ही कनेक्शन था, बस आज के लिए इतना ही। तब तक के लिए नमस्कार। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।